अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपको बताने जा रही हूँ चिकन पुलाव की रेसिपी एकदम बावर्ची के स्टाइल में। बावर्ची की ओरिजिनल रेसिपी है और मैं आधा किलो चिकन के हिसाब की ये रेसिपी बना रही हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ मसाले हम देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है जो ज़ीरा हाफ़ टेबल स्पून। यहाँ पे मैंने तीन लौंग ले लिया है, दो बड़ी इलायची ले ली है, दो हरी इलायची ले ली है छः मैंने यहाँ पे ले ली है काली मिर्चें, एक दालचीनी की स्टिक और तीन मैंने यहाँ पे ले लिए तेज़ पत्ते और दो स्टिक मैंने ले लिए है कड़ी पत्ते के। अब ये सब मसालों को हमें जो बघार में ऐड करना है। इसी के साथ जो है वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे ले लिया खड़ा धनिया और वन टेबल स्पून सौंफ ले लिया, इसे हल्का सा रोस्ट करके और इसे पीस के साइड पे रख देना है। यहाँ पे एक बड़ा गहरा बर्तन ले लीजिए, इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल ऑयल हमें कम अज़ कम जो है ना डेढ़ कप के इतना ऑयल हमें इसमें ऐड करना है। इसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे, देखिए काली मिर्चों को और जो है ना हरी मिर्चों का मुँह मैंने खोल दिया था और इसी के साथ ये जो है गरम मसाले वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ये ऐड करने के जब मसाले हमारे तड़क जाए ना तो उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तीन बड़े साइज़ की प्याज मैंने ले ली, ऐसे अच्छा लंबा लंबा मैंने कट कर लिया था। प्याज को हमारी ना हल्का ब्राउन हुए तक हमें जो है कुक करना है। जब प्याज हमारी देखिए इस तरीके से ब्राउन हो जाए ना तो हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट टू टेबल स्पून भर के। अब अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हमें भून लेना है प्याज के साथ, जब तक इसकी महक ना चले जाए। दो से तीन मिनट में अच्छे से कुक हो जाता है। और इसी के साथ मैं आठ हरी मिर्चों को क्रश करके इसमें ऐड कर रही हूँ। अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर ज़्यादा तीखा खाते हैं तो और हरी मिर्चें ले लीजिए, कम खाते हैं तो फिर कम कर दीजिए। इसे भी भून लेंगे दस से बीस सेकंड के लिए। अब जो है ना, अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन। देखिए हाफ़ के जी चिकन मैंने बड़े बड़े पीसेस लिए हैं, क्योंकि पुलाव के अंदर इस तरीके से बड़े बड़े पीसेस ऐड करने से ना चिकन हमारे फूटते नहीं हैं। तो इसे भी हम मिक्स कर लेंगे और मसालों के साथ हल्का कुक कर लेंगे तकरीबन तीन मिनट के लिए। देखिए अगर आपकी चिकन की क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप ना मसालों की क्वांटिटी को भी ज़्यादा कर लीजिए, जैसे मैंने आपको बताया उसका डबल कर लीजिए। देखिए चिकन हमारा जो है मैंने कुक कर लिया है, तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से इसे कुक कर लिया है मैंने। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू। मैंने यहाँ पे दो आलू का यूज़ किया है, आपको ज़्यादा पसंद है तो आप और भी ऐड कर सकते हैं। और इस पुलाव के अंदर ना आलू का बहुत बेहतरीन फ्लेवर आता है, पता है क्यों? क्योंकि हम जो ज़ीरा और सौंफ को जो पीस के डालेंगे ना इसके अंदर, तो उसका अलग ही फ्लेवर निकल के आता है। ये बावर्ची की ओरिजिनल रेसिपी है ना, मुंबई बावर्ची की ओरिजिनल रेसिपी मैं आपको बता रही हूँ, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत बेहतरीन लगेगा। देखिए यहाँ पे जो है धनिया और सौंफ का जो पाउडर मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून चाट मसाले का पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन टेबल स्पून कसूरी मेथी।
अब इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर देना है मसालों के साथ। और हल्का सा मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। बाद में जब हम राइस ऐड करेंगे ना, तब फिर से नमक जो है चेक करके हमें ऐड कर देना है। इन मसालों को अच्छे से जो है मैं तकरीबन दो मिनट के लिए भून लूँगी। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दही। और सबसे लास्ट में हम इसमें ढक्कन जो है लगाएँगे ताकि हमारा आलू और चिकन जो है वो अच्छे से गल जाए। देखिए मसाला हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दही। दही देखिए यहाँ पे हमें फ्रेश दही का यूज़ करना है। बिल्कुल ऐसे खट्टी खट्टी दही मत ऐड करिएगा, जो बासी दही है तो पुलाव का टेस्ट बहुत बेहतरीन होगा। देखिए यहाँ पे मैंने एकदम फ्रेश दही ऐड की है, थ्री टेबल स्पून आपको नज़र आ रही होगी। इसे भी मिक्स कर देंगे अच्छे से। अब दही के पानी में हमारा जो चिकन है और आलू है ना अच्छे से गल जाएगा। हमें पानी वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसके अंदर। अब इसे ढक देंगे और हम चिकन को और आलू को अच्छे से जो है गलने देंगे। देखिए दस मिनट के बाद मैंने इसे ओपन किया तो आलू जितना चाहिए हमारा अच्छा गल गया, चिकन भी हमारा गल चुका है। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ फ्रेश कोरिएंडर। कोरिएंडर जो है ऑप्शनल है, अगर आपको ऐड करना है करिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मेन इंग्रेडिएंट्स जो है दूध। एक कप दूध जो है हमें इसमें ऐड करना है, जो हमारे पुलाव का टेस्ट बढ़ा देगा और बहुत बेहतरीन हमारा पुलाव जो है वो बन के रेडी होगा। यहाँ पे देखिए मैंने एक कप दूध ऐड कर दिया है। इसी के साथ ना हम इसमें ऐड करेंगे हमारा राइस। यहाँ पे आधा किलो राइस लिया है मैंने। यहाँ पे देखिए मैंने जो है बासमती की जो कनी आती है ना, उसका यूज़ किया है। आपको जो भी राइस चाहिए आप उसका यूज़ करके इस पुलाव को बना सकते हैं। हमें इस राइस के अंदर पुलाव बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इसमें या ज़ीरा राइस में ही हम लोग बनाते हैं पुलाव, तो आपको जो भी राइस ऐड करना है आप ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ में मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। देखिए पानी का जो डेढ़ इंच जो है हमारी उंगली डूब जाना चाहिए, तो हमारा कोई भी चावल है ना एकदम परफेक्ट बन के रेडी होता है। तो पानी ऐड करने के बाद चेक कर लीजिए। इसी के साथ एक नींबू का जो है मैं जूस इसमें ऐड कर रही हूँ। और इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ रोज़ वाटर। अगर आपके पास है तो ऐड करिए, दो ड्रॉप के इतना, अगर नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। और यहाँ इसमें दस से पंद्रह ड्रॉप जो है मैं केवड़ा वाटर का ऐड कर रही हूँ। इसे मत स्किप करिएगा, इसे ज़रूर ऐड करिएगा, क्योंकि बावर्ची के हर खाने में एसेंस या केवड़ा होता ही होता है। इसी के साथ मैंने यहाँ पे नमक टेस्ट कर लिया था। अब जो है चावलों के हिसाब से मैं नमक ऐड कर रही हूँ। अब जो ऐसे ढक के अच्छे से कुक होने देंगे और बीच बीच में इसे थोड़ा थोड़ा चेक करते रहेंगे कि हमारा जो राइस है ना नीचे लगे ना। इस तरीके से हल्के हाथ से हमें चलाना है इसे। और बहुत बेहतरीन सा हमारा पुलाव नज़र आ रहा होगा आपको, एकदम वाइट वाइट बावर्ची अंदाज़ में ये पुलाव अगर आप बनाएंगे तो आपको भी बहुत बेहतरीन लगेगा। जब भी बनाइए तो मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। देखिए अब हमें इस ये स्टेज पे दम पे लगा देना है।
देखिए रेडी है हमारा बावर्ची स्टाइल में चिकन पुलाव की रेसिपी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिए, उससे आने वाली सबसे पहले रेसिपी आपको मिलेगी। देखिए आपको नज़र आएगा चिकन और आलू हमारे बिल्कुल भी नहीं फूटे और राइस का कलर कितना बेहतरीन आया। तो ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।